Hello everyone, how are you all. बच्चों, हम लोग का चैप्टर चल रहा था that was laws of motion. और laws of motion में अब तक हम लोगों ने इसके पहले के दो लेक्चर्स जो किए वहाँ पर कुछ बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट को सीखा जो कि हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करने में बहुत हेल्प करता है। आ, जैसे कॉन्टैक्ट फोर्स हो गया, जब एन ब्लॉक सिस्टम हो तो वहाँ पे कॉन्टैक्ट फोर्स कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। उसके बाद इसके पहले वाले क्लास में जो कि बहुत ही फाइन कॉन्सेप्ट था कि एक हॉरिजॉन्टल रफ सरफेस पर ब्लॉक को अगर हम रखते हैं तो उसको पुश करने में कितना मिनिमम फोर्स और कितने मिनिमम एंगल पर वो फोर्स लगाएँ कि ब्लॉक का मोशन शुरू हो जाए। तो अब तक ये दो कॉन्सेप्ट सीखे हम लोगों ने, जिससे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में उनको बहुत मिलते हैं। जिन बच्चों ने दोनों लेक्चर्स वीडियोस नहीं देखे हैं उन, उन लेक्चर्स को ज़रूर देखें और उस कॉन्सेप्ट में जो भी चीज़ सिखाई गई है, अगर कोई फॉर्मूला भी बताया गया है तो उसको मेमोराइज़ करें और क्वेश्चंस को सॉल्व करते वक्त उन फॉर्मूले को यूज़ करके प्रैक्टिस भी करें। The best way to memorise a formula is to use it. जितना यूज़ करोगे तुमको उतना अच्छे तरीके से याद होगा। फाइन, अभी laws of motion में, laws of motion तो पूरा कॉन्सेप्ट से ही भरा पड़ा है, फॉर्मूले बहुत इसमें नहीं है, सिर्फ कॉन्सेप्ट की बात यहाँ पर भी होती है। इसी सीरीज़ में जब हम आगे बढ़ेंगे laws of motion में तो एक और कॉन्सेप्ट हमको सीखना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, and that is the constrained motion. अब ये कॉन्सेप्ट क्या है, इस कॉन्सेप्ट की बात करेंगे। इस कॉन्सेप्ट पे एग्जाम्पल्स बहुत होते हैं, अलग-अलग एग्जाम्पल्स की बात हम लोग करेंगे। बट बिफोर वी स्टार्ट, कहीं भी कोई भी कॉन्सेप्ट अगर मैं सिखाता हूँ तो ये बहुत ज़रूरी है कि उसके बेस पर हम क्वेश्चन को प्रैक्टिस ज़रूर करें। तो मेक श्योर कि जो भी कॉन्सेप्ट हम यहाँ पढ़ रहे हैं उसके प्रैक्टिस प्रॉपरली हो रही हो, नहीं हो रही तो बताओ, मैं बताऊँगा प्रैक्टिस कैसे करनी है। ठीक है, चलो जैसा होगा ज़रूर बताना, वेल डिस्कस इट। तो अब constrained motion में मैंने एग्जाम्पल भी ले रखा है कि एग्जाम्पल के थ्रू तुमको समझाऊँगा, लेकिन पहले इसके मतलब को समझते constrained motion होता क्या है। जैसे फॉर एग्जाम्पल constrained motion की बात अगर मैं एक साइड रख दूं और कांस्टेंट का वर्ड की बात करें, ठीक है, ठीक है, कि कांस्टेंट का मतलब क्या होता है। कांस्टेंट नहीं, कॉन्स्टेंट। मेक श्योर कि हम लोग जो लिख रहे हैं उसका मतलब क्या है और जो कांस्टेंट है वो जस्ट डिफरेंट। ठीक है, देखो कांस्टेंट का मतलब एक होता है कि एक काइंड ऑफ बाउंडेशन, बंधन। जैसे आ, मैंने कहा कि किसी के पास टाइम कांस्टेंट है। अब टाइम कांस्टेंट का मतलब क्या हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि तुमको दो काम करना है एक्स और वाई, और तुमको इन दोनों काम को करने के लिए मैं टोटल टेन आवर्स तुमको दिया, तो टेन आवर्स टोटल टाइम है, तुमको एक्स और वाई दो काम फिनिश करने हैं।
तो किसी एक में तुम अगर टाइम के साथ एडजस्ट करोगे, ज़्यादा टाइम दोगे, कम टाइम दोगे, तो उसका फ़र्क दूसरे पर पड़ेगा। एक्स में ज़्यादा टाइम दिया तो वाई में कम हो गया, वाई का टाइम बढ़ाया एक्स का कम हो गया। तो एक प्रकार का टाइम कांस्टेंट हुआ ये कि तुम्हारा टाइम कांस्टेंट है, एक टाइम का बंधन है। उस टाइम कांस्टेंट में दो लोग आपस में डिपेंडेंट हैं, एक्स और वाई। तो ठीक वैसे ही दो बॉडीज़ के मोशन या एक ही बॉडी के दो डायरेक्शन के मोशन या एक ही बॉडी के दो पार्ट्स के मोशन दिखाऊंगा यहाँ पर पे, आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। इनको हम बोलते हैं पैरामीटर्स। जैसे फॉर एग्जांपल, एक कोई बॉडी है, ये बॉडी किसी डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है, इस डायरेक्शन में इसकी डिस्प्लेसमेंट होगी किसी गिवन टाइम में, वेलोसिटी होगी इंस्टेंटेनियस कह सकते हो, एक्सेलरेशन होगा। ऑन दी अदर हैंड इस बॉडी का इस डायरेक्शन में भी कोई वेलोसिटी मान लो है, एक्सेलरेशन है, तो इन दोनों डायरेक्शन के जो पैरामीटर्स हैं, पैरामीटर्स मतलब डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, ये दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड हो किसी रूल के तहत कि एक को अगर मैं चेंज करूं तो उसमें भी एक सर्टेन चेंज हो, तो इसको हम कहेंगे constrained motion. अगर मैं इसके इस पैरामीटर को चेंज करूं और इधर के पैरामीटर्स पर कोई फ़र्क नहीं पड़े तो ये constrained motion नहीं है। constrained motion का मतलब ये हुआ कि किसी बॉडी का अगर कोई मोशन है, उसके कुछ पैरामीटर्स हैं किसी एक गिवन डायरेक्शन में, उनको मैं चेंज करूं तो किसी दूसरे डायरेक्शन के पैरामीटर अकॉर्डिंगली किसी रूल के तहत बदल रहे हों, तो कहोगे हाँ भाई ये दोनों एक आपस में कनेक्टेड है and this motion is constrained motion. बात समझ में आ रही है? नॉट नेसेसरली कि एक बॉडी हो, एक बॉडी के दो डायरेक्शंस की बात हो सकती है, एक ही बॉडी के दो पार्ट्स की बात हो सकती है, या दो अलग-अलग बॉडी की बात हो सकती है जो आपस में कनेक्टेड हो। जैसे फॉर एग्जांपल दो बॉडी है किसी स्ट्रिंग से कनेक्टेड है with the help of pulley. Pulley string की बात हम लोग करेंगे, हम सबको पता है constrained motion का जो मेन हमारा, अ, पढ़ने का जो टॉपिक है वो था पुली मास सिस्टम। constrained motion का मतलब मेन तो वही एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो जब पुली मास सिस्टम की बात करेंगे तो जो स्ट्रिंग है उससे कोई ब्लॉक लटका हुआ है, फिर उसी स्ट्रिंग से दूसरा ब्लॉक है, फिर क्या दूसरी स्ट्रिंग भी है जिसे कोई तीसरा ब्लॉक है। ये string constrained इसको कहा जाता है। ये जो ब्लॉक्स होते हैं इनके मोशन आपस में कनेक्टेड होते हैं, एक नीचे आएगा दूसरा ऊपर जाएगा, दूसरा ऊपर जाएगा, तीसरा नीचे आएगा। तो ये constrained motion की बात यहाँ पे होती है। ये फिक्स है कि इस टाइप के मोशन पे दूसरा वाला इस टाइप का मोशन ही परफॉर्म करेगा। तो इस टाइप के मोशन को हम कहते हैं बच्चों constrained motion. ठीक है, बात थ्योरी की बिल्कुल नहीं है, बस सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस की है। हाँ, बस दिमाग में ये पता होना चाहिए constrained motion का एक्चुअल मतलब क्या होता है। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाने के लिए, हालांकि एग्जाम्पल तो है ही, एग्जाम में क्वेश्चन ही बहुत बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, देखना तुमको मिलेगा। तो अब इस, इसको बेहतर तरीके से समझने के लिए छोटा सा एग्जाम्पल मैं तुमको दिखाता हूँ। हालांकि इसके एग्जाम्पल्स अभी बहुत बताऊंगा, लेकिन शुरुआत की बात है तो शुरुआत मैंने एक क्वेश्चन से लिया है जो कि, अ, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। इसका एक फॉर्मूला भी होगा and you have to remember that formula, ठीक है। क्वेश्चन क्या है बात समझते हैं पहले। तो कंडीशन ये दी हुई है कि एक रॉड ए बी है, इस रॉड ए बी को एक हमने वर्टिकल दीवार के सहारे ऐसे रखा हुआ है और दीवार में कहीं कोई फ्रिक्शन नहीं है, ना ही दीवार में कहीं फ्रिक्शन है और ना ही कहीं इस हॉरिजॉन्टल ग्राउंड पे कहीं कोई फ्रिक्शन है। ये आराम से रेस्ट कर रहा है ऑन दिस वॉल। यहाँ तक क्लियर है। अब मान लो हमसे कहा जाए कि एट सम पॉइंट ये जो रॉड है वो हॉरिजॉन्टल ग्राउंड से थीटा एंगल फॉर्म कर रहा है। अब क्या होगा, फ्रिक्शन तो नहीं है, तो ये नीचे स्लाइड करेगा, ये नीचे फिसलेगा, तो ये एंगल क्या होगा, लगातार चेंज करेगा, तो कांस्टेंट नहीं है। तो जब ये नीचे स्लाइड करेगा, ये वाला आगे की तरफ खिसकेगा, तो मान लो इसकी जो वेलोसिटी है in this direction that is u. तो जो एंड ए है और एंड बी है, मैंने कहा था एक ही बॉडी के दो पार्ट्स की बात हो सकती है, और वो दो पार्ट्स जो आपस में कनेक्टेड होंगे एक दूसरे से, एक के जो पैरामीटर होंगे वो दूसरे को डिफाइन करेंगे। तो ये जो है वो constrained motion है। हम इसकी वेलोसिटी में चेंज करें और एक्सपेक्ट करें कि यहाँ पर कोई फ़र्क ना पड़े, तो ये constrained motion में ऐसा नहीं हो सकता। दे आर इंटरकनेक्टेड, तुम यहाँ पे कुछ चेंज करोगे उसका फ़र्क यहाँ पड़ेगा। तो ये constrained motion है, ये तो बेसिक सा एग्जाम्पल है। तो मान लो कि एक रॉड है A B and it is resting on a vertical wall which is frictionless. इसका जो बेस है वो एक हॉरिजॉन्टल ग्राउंड है जो भी फ्रिक्शनलेस है। At any instant of time, शब्दों पे गौर करना, at any instant of time जब ये रॉड हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल फॉर्म कर रहा है तो जो इसका एंड है ए, उसकी वेलोसिटी u है, या कह सकते हो कि उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट भी है, ठीक है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, this angle theta at some instant of time. उस इंस्टेंट पर इस एंड बी की वेलोसिटी क्या होगी? हम सबको पता है अगर ये लेफ्ट डायरेक्शन में अगर मूव करेगा तो ये नीचे की तरफ क्या होगा, स्लाइड करेगा। तो what will be the velocity of end B, हमको निकालना है। कब निकालना है? तब निकालना है जब ये रॉड हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल फॉर्म कर रहा हो, तब निकालना है। कैसे निकालेंगे देखो, अगर मैं इसको ओरिजिन मान लूँ और ये डिस्टेंस x और ये डिस्टेंस हम लोग y मान लें, जब ये रॉड आगे बढ़ेगा तो एक्स चेंज करेगा, जब ये एंड नीचे गिरेगा तो वाई चेंज करेगा। लेकिन ये एक्स और वाई आपस में हमेशा, एक्स की जो वैल्यू भी हो और वाई की जो वैल्यू भी हो, ये एक्स और वाई हमेशा आपस में कनेक्टेड हैं एक दूसरे से या नहीं, पहले बताओ। अब कनेक्टेड का मतलब क्या हुआ? एक, एक ऐसा रिलेशन एक्स और वाई के बीच में जो बताए कि हाँ आपस में कनेक्टेड हैं। इस रॉड की लेंथ जो है, whatever length suppose it is L, वो तो फिक्स है। एक्स चेंज करेगा, वाई चेंज करेगा, at different different instant of time X और वाई डिफरेंट हो सकते हैं, हो सकते हैं क्या होंगे ही अगर टाइम बीतेगा तो। लेकिन इन दोनों की जो भी वैल्यू होगी किसी भी वक्त ये इक्वेशन होल्ड करेगा, X square plus Y square is equal to L square. X में तुम जो भी चेंज करो, वाई में तुम जो भी चेंज करो, लेकिन इन दोनों के बीच में ये रिलेशन हमेशा होल्ड करेगा at every angle of theta. Theta की किसी वैल्यू पर भी ये फॉर्मूला हमारा, हमारा होल्ड करेगा at any instant of time. तो यही हमारा हो गया बच्चों एक कांस्टेंट रिलेशन। कह सकते हो कि this is nothing but a constant relation. यही एक कांस्टेंट रिलेशन है ए और बी के बीच में, जो ही इस, इस रॉड के मोशन को एक कांस्टेंट किस्म का मोशन बनाएगा। खैर, तो अब तक समझ गए होगे what is the meaning of constrained motion, ठीक है। तो अब हमें मान लो अगर ए की वेलोसिटी u है, u speed से स्लिप कर रहा है, तो b की वेलोसिटी क्या होगी फाइंड करना है। हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, ठीक है। डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, t के रिस्पेक्ट में obviously two x d x by d t plus two y d y by d t. Constant है, एल तो चेंज करेगा नहीं, ज़ीरो है। अगर मैं टू से डिवाइड कर दूं तो x d x by d t plus y d y by d t is equal to zero, ठीक है। X d x by d t क्या है, ए का वेलोसिटी, तो velocity of part A plus y is y, d y by d t क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ पार्ट बी या एंड बी, तो v b is equal to zero कह सकते हैं हम लोग। एक्स ये हो गया यू जो हमको दिया था, यू उसकी वेलोसिटी थी, plus y and v b is equal to zero कह सकते हैं। तो y v b is equal to minus x into u कह सकते हैं।
Velocity of B is equal to minus u, x और y को एक साथ कर लो, ठीक। X और y क्या होता है? Cot theta is equal to base upon perpendicular, tan का उल्टा, तो cot theta is equal to x by y मिलेगा at in instant of time. तो x की जो भी वैल्यू हो, y की जो वैल्यू हो और थीटा की उस वक्त जो वैल्यू हो, इन तीनों में हमेशा फॉर्मूला क्या बनेगा? Cot theta is equal to x by y। तो what you get is this, V B is equal to minus u cot theta. तो ये वो फॉर्मूला है जो हम लोग को फाइंड करना था और इसको फॉर्मूले के तौर पे तुमको याद रखना है। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो हमें इस फॉर्मूले को यूज़ करना है। तो जिस वक्त एंगल थीटा बन रहा हो उस वक्त एंड बी की जो वेलोसिटी होगी माइनस you cot theta होगी। तो यहाँ से हम ये देख रहे हैं कि x की वैल्यू जैसी बढ़ेगी y की वैल्यू हमेशा घटती जाएगी, ठीक है। तो छोटा एग्जाम्पल है, वो सब समझ ही सकते हो। तो ये एक फॉर्मूले के तौर पे हमको याद रखना है कि V B is equal to minus u cos theta. इसमें एक बात और ध्यान तुम रखनी है कि अगर ये वेलोसिटी u कांस्टेंट भी हो, अगर हम लोग मॉड की बात करें कि what will be the, uh, magnitude of velocity at that time, this is you can say only u cot theta. तो यहाँ पे बहुत गौर करने की है वो ये है कि अगर u की वेलोसिटी कांस्टेंट भी हो, अगर ये वाला वेलोसिटी कांस्टेंट भी हो, उसके बावजूद भी b में क्या होगा, एक्सेलरेशन होगा। क्यों होगा? क्योंकि जैसे ये आगे की तरफ बढ़ेगा एंगल थीटा क्या होगा, डिक्रीज करेगा, और कॉट में थीटा अगर डिक्रीज करेगा तो कॉट की वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज करेगी। देखो है ना डिफरेंट थिंग, एक ही रॉड का एक हिस्सा का वेलोसिटी कांस्टेंट है और दूसरे हिस्से में एक्सेलरेशन है, तो यही constrained motion है। इस हिस्से का एक्सेलरेशन ज़ीरो है but this part has got some acceleration. तो एक constrained motion में ऐसा होता है कि एक बॉडी के दो पार्ट्स हैं जिनके दो अलग-अलग डायरेक्शन में मोशन है, ये वाई कहलाओगे या एक्स कहलाओगे, एक में एक्सेलरेशन है, एक की वेलोसिटी कांस्टेंट है, that is constrained motion. तो ये अब तो ये एग्जांपल कह सकते हो तुमको constrained motion समझाने के लिए था मैंने कि व्हाट इज constrained motion, मगर इस फॉर्मूले को हमेशा ध्यान रखना। कभी भी ऐसे क्वेश्चन रॉड वाले आएंगे तो इस फॉर्मूले को याद रखना। अगर हॉरिजॉन्टल पार्ट की वेलोसिटी u है तो किसी वक्त पर जब एंगल थीटा बन रहा हो तो वर्टिकल पार्ट की वेलोसिटी क्या होगी, u cot theta at that particular time. हम सब जानते हैं this angle will change and so the velocity of end B. So this is the first example of constant motion. मगर constrained motion के एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, हम लोग एक एक करके देखते चलेंगे। जो मेन एग्जाम्पल्स है वो पुली ब्लॉक सिस्टम की बात होती है, जहाँ पर भी ढेर सारे पुली होंगे, ढेर सारे ब्लॉक्स होंगे, वहाँ पर constrained motion को कैसे यूज़ करना है ये सीखेंगे हम लोग फ्रॉम द नेक्स्ट क्लास। ठीक है, तब तक इस फॉर्मूले को अच्छे से मेमोराइज कर लो, ऐसे क्वेश्चन जहाँ भी देखें फट से इस फॉर्मूले को यूज़ करना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.